तिरे द्वारी खड़ा भगवान भगत भर देरे जोली तिरे द्वारी खड़ा भगवान भगत भर देरे जोली तेरे द्वार खड़ा भगवान भगत भर तेरे जोली मकत मन मेरे जोली तेरा होगा बड़ा है शाँ के युग युग तेरी रहेगी शाँ भगत भर तेरे जोली तेरे द्वार खड़ा भगवान भगत भर तेरे जोली भगत भर तेरे जोली तेरे जोली देखिए एक प्रात्ना ठाकुर जी के भिक्षा पात्र में कोई भी पैसे धन नहीं दालेंगे सबसे निवेदन है ये एक लीला है कि वो भिक्षा पात्र लेकर भूम रहे हैं लेकिन हम इतने बड़े नहीं हुए कि हम भगवान को कुछ दे सके तो सबसे निवेदन है सिर्फ दर्शन करे दूर से उनके भिक्षा पात्र में कोई कुछ भी ना डाले मुलिये बापन भगवादेगी ये है खलिये बापन भगवादेगी ये है ये है ये है आदे आदे ये है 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 और भगवान केते हैं डोल उठी है सारी घरती देख ले तोल उठी है सारी घरती देख ले तोल उठी है सारी घरती देख ले तोल उठी है सारी घरती देख ले बीक पांगने आया तेरे दर, जगत का पालन हरारे, जगत का पालन हरार मैं आज तेरा पहमा, मैं आज तेरा पहमा, परकरे मुझे को जड़ा पहचा, भगत भर देरे जो, भगत भर देरे जोरी तेरे द्वार खड़ा भगपान, भगत भर देरे जो, भगत भर देरे जोरी पली खादू देरे सगी यहाँ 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 और भगवान कहते हैं कि आज दान करने में सकुचाना नहीं भगवान ने कहा आज लुटा देरे सरबस अपना मान ले कहना मेरा आज लुटा देरे सरबस अपना मान ले कहना मेरा आज लुटा देरे दे अपना पल कहना मेरा निक जाई का पल में तीरा जनम जनम का फिरारी जनम ननम का मेरा तो छोड सकल नभी मा अमर कर लेरे तु अपना ता भगत भर देरे जोड़ी तेरे पार खड़ा भगवान भगत भर देरे जोड़ी मगत भर देरे जोड़ी ओ तेरा हों का बना एहसान मेरा हों का बना एहसान के युग युग तेरी रहे की शान मगत भर देरे जोड़ी मगत भर देरे जोड़ी मगत भर देरे जोड़ी राज आपने पास बुलाते हैं बली ने कहा कहिए क्या चाहते हैं आप अरे आज तो मन करता है कि अपनी सारी चीजे लुटा तो सब कुछ दान कर दो ठाकुर जी ने कहा हमें जादा कुछ नहीं चाहिए पहले तो वचन चाहिए कि हम जो मांगेंगे आप हमें वही देंगे राजा ने कहा अरे वचन की कोई दरूरत नहीं आपको जो मांगना है आप मांगें मैंने कहा तो आज मन करता है सब कुछ लुटा दू मुले नहीं पहले वचन राजा ने कहा ठीक है मैंने वचन जी आप जो मांगेंगे मैं आपको वही दोगा थाकुर जी कहते हैं मुझे ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए हम तो संतुष्ट ब्राम्मन हैं बस तीन पग भूमी चाहिए तीन पग भूमी मतलब तीन पैर राजा हसने लग जाते हैं राजा ने का एक तो आप खुड़ छोटे से आपके पैर छोटे छोटे तीन पग भूमी में क्या मिल जाएगा अरे आप कहो मैं आपको अपना आधा राज्य देगू भगवान कहते नहीं हम तो संतुष्ट ब्राम्मन हैं जादा नहीं चाहिए तीन पग भूमी में तुम्हें कंगाल कर दे गई है बली ने कहा अब तो वचन दे दिया और इससे बड़ी बात क्या होती है कि भगवान मेरे दर मांगने आए है मुझसे कुछ अरे दी मैंने तीन पग भूमी ये बात कहते ही भगवान अपना आकार बढ़ाना शुरू करते है बढ़ते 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 भगवान ब्रह्मांड तक चले जाते हैं अब भगवान अपना पहला पैर रखते है पूरी धर्थी ना अप लेते दूसरा पैर रखते हैं पूरा ब्रह्मान्द ना अप लेते दोई पैरों में सब कुछ मिल गया हूँ भगवान कहते अब तीसरा पैर कहां रखूँ बली ने का एक बात बताईए दान बड़ा की दानी बड़ा बताओ कौन बड़ा दान बड़ा की दानी बड़ा दानी बड़ा तो राजा बली कहते तीसरा पैर मुझ पर रख और भगवान अपना तीसरा पैर राजा बली के उपर रखते बली बाबन भगवान एकी कितनी ही बार दयानिधिने संसार को आके उबार लिया तब तब प्रभुने अवतार लिया तब तब प्रभुने अवतार लिया करो हरी दर्शन करो हरी दर्शन पलिबामन भगवाने की इस प्रकार भगवान तीन लोग चौदा बोवन देवताओं को वापस करते अब कथा आती है इक्ष्वासवन्ष के बारे में इसमें राजा नभग हुए राजा नाभाग हुए राजा अंब्रीश हुए राजा अंब्रीश की छोटी सी कथा है राजा अंब्रीश विष्णु भगवान के बहुत बड़े भगत थे तो वो एकादशी का व्रत किया कर झाल झाल